हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक असान सा चोटा सा हैक जो कि है होममेट टॉयलेट क्लीनर जिसकी मदद से आप अपने टॉयलेट को बहुत असानी से बहुत अच्छे से क्लीन रख सकते हैं तो बहुत असानी से ये टॉयलेट क्लीनर त्यार हो जाता है, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे इसको बनाया जाए सबसे पहले हम लेंगे एक सोप, मैंने लेमन खुश्बू अला लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं, जिसमें अच्छी फ्रेग्रेंस हो इसको ग्रेट कर लेंगे अच्छे से, यह देखें ग्रेट कर लिया है, फिर इसमें डालेंगे टूथपेस्ट, यह थोड़ा बड़ा साइज है, इसलिए मैंने आधा लिया है, आप थोड़ा छोटा साइज हो तो पूरा डाल सकते हैं, यह देखें मैंने आधा ले लिया है, soda डालने के बाद अब हम इसको mixture को जो है अच्छे से mix कर लेंगे और ये dough जैसा त्यार हो जाएगा अच्छे से बिलकुल mix करके ये देखे dough बन गया है अब इसके छोटे-छोटे balls बनाने है friends अब वो आपके dough के उपर है 3 बने, 4 बने, 5 बने इतने छोटे-छोटे ball उसके बाद हमें ले लिना एक foil paper जो normal घर में use होता है एक बड़ा piece काटके एक ball को इसमें wrap कर देंगे wrap करते हुए हमें ध्यान अखना है बहुत अच्छे से wrap करना है ताकि ये mixture इससे बहार ना आए बिल्कुल बढ़िया से ये देखे जैसे हम लोग कर रहे हैं बहुत अच्छे से wrap करके और इसका एक ball जैसा बना लिया है ये देखे बिल्कुल goal बन गया है इस तरीके के आपके जितने भी balls त्यार हुआ है चार-पांच सारे इसी तरीके से wrap करके बना लिया है उसके बाद हमें लेनी एक toothpick और इसमें hole करना शुरू करना है ये देखे इसमें ज्यादा से ज्यादा hole करने है friends क्योंकि जब आप इस ball को water tank में डालेंगे तो इनी hole के तुरू ये जो आपने mixture त्यार किया है ये पानी में घुलेगा और अपना काम करेगा ये देखे बाकी balls को हम store करके रख सकते हैं ताकि जब एक ball खतम हो जाए तो आप दूसरा यूज़ करें अब ये देखे water tank खोल लिया है toilet का सिस्टर्न जिसको बोलते हैं और उसमें कोने में ये अराम से डाल दिया है इसको 57 minute के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजे उसके बाद जब आप flush करेंगे तो देखे बिलकुल एकदम clean हो जाएगा और अच्छी fragrance भी आपको मिलती रहेगी thanks for watching friends and stay tuned for such useful videos